हाय एवरीवन, आप सभी का स्वागत है एक और न्यू वीडियो में न्यू एक जानकारी के साथ।
आज की इस वीडियो में मैं आपको uan number activate करने की कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूँ, बिल्कुल लेटेस्ट प्रोसेस दिखाने वाला हूँ 2023 की। और इस प्रोसेस को आप अपना मोबाइल फ़ोन से ही कर सकते हैं, अपना uan number को activate कर सकते हैं। आप अपना uan number को 2 तरीके से activate कर सकते हैं। तो दोनों प्रोसेस इस वीडियो में मैं स्टेप बाय स्टेप दिखाने वाला हूं, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक जरूर देखना। जानकारी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल पे आप नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आगे भी आपको PF uan related helpful knowledgeable video मिलते रहे। और इस चैनल पर आपको PF uan related helpful knowledgeable video मिलते रहते हैं और आगे भी आपको मिलते रहेंगे। तो मैं आ चुका हूँ यूनिफाई पोर्टल पर और आते इंटरफेस कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले आपका मोबाइल का डेस्कटॉप मोड ऑन कर लेना है। इसके, इसके लिए राइट साइड में आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। आपका मोबाइल में थ्री डॉट दिखेगा। तो नेक्स्ट यहाँ पर आपको डेस्कटॉप साइड में चेकआउट कर देना है। साइड में चेकआउट करते हैं आपका जो मोबाइल का पेज है बिल्कुल लैपटॉप या पीसी की तरह यहाँ पर ओपन हो जाएगा। आपको अपना uan number को activate करने के लिए आपको ईपीएफ मेंबर पोर्टल पर ही आना होगा। नेक्स्ट नीचे स्लाइड डाउन करेंगे तो यहाँ पर नीचे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं Activate uan, तो नेक्स्ट Activate uan पर क्लिक करेंगे। पेज कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं Activate your uan। Next नीचे थोड़ा सा स्लाइड डाउन करेंगे, यहाँ पर आपको कुछ अपना डिटेल्स फिल करना होगा और यहाँ पर आप इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं। ये इन्फॉर्मेशन जो है आपको फॉलो करना है। The following information banning enter should be as per EPFO record. आपके पास अपना uan number होना चाहिए। नेक्स्ट आपकी Aadhaar card number, name, date of birth, आपकी जो आधार कार्ड में है same date of birth, name, same details आपकी पीएफ में भी होना चाहिए। आधार कार्ड के साथ एक मोबाइल नंबर भी लिंक होना चाहिए। ये जो इन्फॉर्मेशन दी है फॉलो करने के लिए, तो इस सबको फॉलो करने के बाद ही आप अपना uan number को activate कर पाओगे। जैसे कि दोस्तों आपको स्टार्टिंग में मैंने बताया था कि आपको 2 तरीके से अपना uan number को activate करने की तरीका बताऊंगा। तो दोस्तों अगर आपके पास अपना uan number है, 12 डिजिट का uan number यहाँ पर इंटर करेंगे। नेक्स्ट आपका जो आधार कार्ड नंबर है, आधार कार्ड नंबर आप यहाँ पर इंटर करेंगे। नेक्स्ट आपकी आधार कार्ड में जो नाम है यहाँ पर आप अपना नाम इंटर करेंगे। नेक्स्ट आपकी आधार में जो डेट ऑफ बर्थ है, सेम डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ की जगह पर इंटर करेंगे। और आपकी आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है, Aadhaar card link mobile number आप यहाँ पर इंटर करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर जो कैप्चा देखने को मिल रहा है, इस कैप्चा को यहाँ पर सेम टू सेम आपको इंटर करना है। अगर कैप्चा समझ में नहीं आता आप रिफ्रेश बटन पर क्लिक करके आप कैप्चा को चेंज कर सकते हैं। पहला प्रोसेस है। अगर दूसरा प्रोसेस ये है कि अगर आपके पास आपको uan number नहीं मिला है, आप पीएफ नंबर मिला है, मेंबर आईडी है आपके पास, तो यहाँ पर मेंबर आईडी पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर मेंबर आईडी इंटर करना है और बाकी यहाँ पर आपको सेम डिटेल्स इंटर करना है, आपका नाम, date of birth, mobile number, पूरा डिटेल्स इंटर करने के बाद नेक्स्ट बॉक्स पर चेकआउट करेंगे। नेक्स्ट गेट ऑथोराइज पिन पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको एक नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा, OTP has been sent to your Aadhaar link mobile number और आपकी मोबाइल नंबर का फोर डिजिट यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट नीचे स्लाइड डाउन करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्टिवेट your UAN. Next यहाँ पर जो डिटेल्स आपने फिल किया था, यहाँ पर आपका UAN number, Aadhaar number, name, date of birth and mobile number यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट नीचे स्लाइड डाउन करेंगे, आपकी आधार लिंक मोबाइल नंबर पर जो ओटीपी आया है उस ओटीपी को यहाँ पर बॉक्स में इंटर करेंगे। Next valid OTP and active UAN पर क्लिक करेंगे। पर आपको कुछ सेकंड वेट करना है। ओटीपी सबमिट करते हैं। नेक्स्ट इंटरफेस आपको इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको एक नोटिफिकेशन देखने को मिल रहा है, your UAN has been activate successfully and the default password has been send to your registered mobile number और आपके मोबाइल नंबर का फोर डिजिट यहाँ पर देखने को मिल रहा है। यानी आपका uan number जो है एक्टिवेट हो चुका है और आपकी uan number का जो पासवर्ड है आपकी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एसएमएस के जरिए भेज दिया है। जैसे कि डिस्प्ले पर आप एसएमएस देख सकते हैं और पासवर्ड कुछ इस तरीके से है, kindly change your default password. और यहाँ पर आपको बता रहा है कि आपको जो पासवर्ड मिला है एसएमएस के जरिए उस पासवर्ड को आपको चेंज कर लेना है। ईपीएफ की तरफ से जो पासवर्ड आपको मिलता है कुछ ऊटपटांग से होता है, जो कि आपको याद रखना काफ़ी मुश्किल होता है, जैसे कि आप डिस्प्ले पर देख सकते हैं। पासवर्ड को आप किस तरीके से चेंज कर सकते हैं, चलिए पासवर्ड चेंज करने के भी कंप्लीट प्रोसेस आपको दिखा देते हैं। दोबारा से आपको मेंबर पोर्टल के होम पेज पर आ जाना है और यहाँ पर आपका बारह डिजिट का uan number इंटर करना है। साथ में आपको एसएमएस के जरिए जो पासवर्ड मिला है उस पासवर्ड को आप यहाँ पर इंटर करेंगे और इस कैप्चा को देखने के बाद सेम टू सेम यहाँ पर इंटर करेंगे। नेक्स्ट साइन इन पर क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं चेंज पासवर्ड, तो यहाँ पर आपको बता रहा है काइंडली अपडेट योर पासवर्ड। तो नेक्स्ट आपको जो पासवर्ड एसएमएस के जरिए मिला है उस पासवर्ड को यहाँ पर ओल्ड पासवर्ड पर इंटर करेंगे। आपको अपना हिसाब से पासवर्ड को क्रिएट कर लेना है, तो न्यू पासवर्ड को आपको न्यू पासवर्ड पर इंटर करना है। कंफर्म करने के लिए आपको कंफर्म पासवर्ड पर पासवर्ड को इंटर करना है। आपको जो भी पासवर्ड क्रिएट करना है आपको क्रिएट कर लेना है न्यू पासवर्ड। और एग्जाम्पल आप डिस्प्ले पर देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको अपना जो है पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको बॉक्स में चेकआउट करना है। नेक्स्ट गेट आधार ओटीपी पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको पूछा जा रहा है are you sure to change password, तो नेक्स्ट यहाँ पर ओके पर क्लिक करना है। कुछ सेकंड आपको वेट कर लेना है। नेक्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं change password and OTP has been send to your Aadhaar link mobile number. और यहाँ पर का जो आपका आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है ये आपका फोर डिजिट आपको देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट आपकी मोबाइल नंबर पर जो ओटीपी आया है उस ओटीपी को यहाँ पर इंटर करेंगे। नेक्स्ट चेंज पासवर्ड पर क्लिक करेंगे। आप देख सकते हो ईपीएफ की तरफ से मैसेज भी आ चुका है, जैसे password has been change successfully, kindly log in with the New password click here to login, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। नेक्स्ट यहाँ पर आपका बारह डिजिट का uan number और अभी अभी जो आपने न्यू पासवर्ड बनाया वो न्यू पासवर्ड यहाँ पर इंटर कर लेना है। नेक्स्ट कैप्चा को इंटर कर लेना है। नेक्स्ट साइन इन पर क्लिक करेंगे। सो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं न्यू पासवर्ड से जो है अभी अपना पीएफ अकाउंट लॉगिन हो रहा है, ओपन हो रहा है। न्यू पासवर्ड क्रिएट करने के बाद ही आप अपना पीएफ अकाउंट को लॉगिन कर पाओगे या ओपन कर पाओगे। देख सकते हैं अपना जो पीएफ अकाउंट नंबर है यहाँ पर activate हो चुका है। राइट साइड में आपका uan number एंड आपका नाम देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट अभी आपको अगर केवाईसी वगैरह कंप्लीट नहीं है, अभी आप केवाईसी वगैरह कंप्लीट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपना uan number को activate कर सकते हैं अपनी फ़ोन के जरिए। आपको uan number activate करने की कंप्लीट प्रोसेस दिखाया हूँ। I hope जानकारी आपको काफ़ी पसंद आया होगा।
आज की इस वीडियो में इतना ही था। I hope जानकारी आपको काफ़ी पसंद आया होगा। जानकारी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू एक अपडेट के साथ। तब तक अपना ख्याल रखना, सुरक्षित रहना। तब तक के लिए बाय बाय।